अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग नर्सिंग स्किल करेंगे skin and skeletal traction. Objectives क्या होंगे हमारे इसमें? Define traction, define skin and skeletal traction, purpose of traction, risk of traction, contraindications of traction, equipments, pre procedure for skin traction, during procedure, post procedure, skeletal traction equipments and procedure उसका। सो फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं कि Traction क्या होता है। Traction किसको रेफ़र किया जाता है कि कोई भी फोर्स लगा के आप मसल्स को या स्केलेटल को आप खींचें तो उसको Traction कहते हैं। टाइप्स ऑफ Traction हमारे पास दो किस्म की है, skin traction and skeletal traction. Skin traction में क्या होता है, जिसमें वेट यूज़ किया जाता है आपकी skin को खींचने के लिए, फोर्स अप्लाई करिए, कोई भी फ्रैक्चर हो गया या डिसलोकेटेड जॉइंट्स हो गए, उसके लिए SkinTraction किया जाता है। और Skeletal Traction में क्या होता है, जिनमें ये पे, पिन लगाई जाती हैं, जिसमें वायर लगा लिए जाते हैं, स्क्रू लगाए जाते हैं आपकी हड्डियों के अंदर, और फिर उनको एक अलाइनमेंट में या एक शेप के अंदर लाया जाता है। ये जो हमारे पास है ये SkinTraction है, सही है, कि जिसमें देखें आप skin के ऊपर, सही है, पटिया बांध के उसके ऊपर वेट लटकाया हुआ है, तो ये SkinTraction कहलाता है। और ये हमारे पास आता है Skeletal Traction कि जिसमें देख सकते हैं आप फीमर बोन के अंदर और टीबिया के अंदर वायर डाली गई है और उसको पुली के ज़रिए वेट लगाया गया है ताकि ये एक प्रॉपर अलाइनमेंट में एक सीधी लाइन में आ जाए और फिर ईज़िली रिकवर हो जाए। अब देखते हैं कि Traction का पर्पस क्या है, किस लिए करते हैं। ताकि फ़र्स्ट ऑफ ऑल क्या है, पहला पॉइंट कि स्टेबलाइज़ करने के लिए या एक उसको एक लाइन में लगाने के लिए कि जो भी आपकी ब्रोकन बोन है, आर्म की हो, पाँव की हो या हाथ की, उसको एक फ्रैक्चर को ठीक करने के लिए ताकि वो सही से जुड़ जाए। सेकंड क्या है, ये सर्जरी के बाद की जाती है, सर्जरी से पहले किया जाता है और बाद में भी किया जाता है। और थर्ड जो इसका पॉइंट है, ये बोन की डिफॉर्मिटीज़ को ठीक करने के लिए किया जाता है, जो से कंडीशन होगी स्कोलियोसिस के लिए। और फोर पे आता है, ये स्टिफनेस के लिए या कॉन्स्ट्रिक्टेड मसल्स के लिए, जॉइंट्स के लिए, टेंडर्स और skin के लिए यूज़ किया जाता है ताकि वो सही हो जाए। रिस्क ऑफ Traction क्या है, यानी कि इसके एडवर्स रिएक्शन होता है, एनेस्थीसिया में एक्सेसिव ब्लीडिंग हो सकती है, इन्फेक्शन हो सकता है पिन साइड पे, या डैमेज होता है सराउंडिंग टिश्यूज़ में, या नर्व इंजरी हो सकती है, या अगर ज़्यादा वेट लगा दिया।
कॉन्ट्राइंडिकेशन ऑफ Traction कि किन सूरतों में हमने Traction नहीं करना है। तो फर्स्ट कंडीशन है ऑस्टियोपोरोसिस में, जो कि एक कंडीशन है कि जिसमें आपकी बोन्स बहुत वीक होती हैं और ससेप्टेबल टू फ्रैक्चर होती हैं, यानी कि वो ईज़िली फ्रैक्चर हो सकती है। ज़रा सा भी आपको चोट लगेगी तो आपकी जो बोन है वो फ्रैक्चर हो जाएगी। सेकंड पे है रूमेटॉइड आर्थराइटिस, ये chronic auto immune inflammatory disease है जो कि अफेक्ट करता है जॉइंट्स को, जिसमें आपके जॉइंट्स ख़राब हो जाते हैं। Number three infection, four pregnancy, five respiratory problems की आ, में आपने ये नहीं करना। सिक्स में क्लोस्ट्रोफोबिया, क्लोस्ट्रोफोबिया क्या है कि जिसमें fear of closed places. Seven में कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ में आपने नहीं करना। एट में जॉइंट प्रॉब्लम्स में आपने नहीं करना। इक्विपमेंट्स क्या होंगे SkinTraction के? वेलक्रो बोट, बेल्ट, हल्टर और स्लिंग। वेट इसमें maximum ten to fifteen L Bs. Pulley, bandage, adhesive tape, razor to shave. अगर ज़्यादा बाल हों तो आपने करना है SkinTraction में आप रेज़र से, ताकि आप बालों को हटा दें वहाँ से, ताकि SkinTraction प्रॉपरली किया जा सके। और सैंड बैग्स आपको चाहिए। प्री प्रोसीजर में आपने क्या करना है, आपने चेक करना है ऑर्डर और एक्सप्लेन करना है प्रोसीजर और पर्पस पेशेंट को उसका। सेकंड में आपने क्या करना है, इंकरेज करना है पेशेंट को, उसको वर्बलाइज बताना है आपने Traction के बारे में, केयर देनी है, मोबिलाइजेशन, और जो भी उसके क्वेश्चन वो आपसे पूछे वो आपने उनके आंसर देने हैं उसको। थर्ड पे क्या करना है, आपने skin कंडीशंस को ऑब्ज़र्व करना है, उसकी सर्कुलेशन को before traction and after traction. Number four, explain the change position frequently, और आपने पेशेंट को बताना है कि आपने अपनी पोजीशन चेंज करनी है फ्रीक्वेंटली ड्यूरिंग प्रोसीजर। प्रोसीजर के दौरान आपने क्या किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है, आपने अप्लाई करना है टिंचर बेंजोइन जो कि एक्सट्रीमिटी है Traction के लिए है, आपने असिस्ट करना है elast applying elastic bandage. Number third, आपने सपोर्ट लगानी है किस लिम्ब को विद पिलो या सैंड बैंक्स या लाइन करना है उसकी डिज़ायर्ड अटैचमेंट पोजीशन के अंदर। और फिर आपने क्या करना है, फोर पे Traction को पुल किया जाता है डिज़ायर्ड वेट के थ्रू, थ्रू पुली के ज़रिए। और फाइव आपने फुट को रेस करना है एंड ऑफ बेड को। पोस्ट प्रोसीजर, प्रोसीजर होने के बाद आपने क्या क्या देनी है, आपने जो उसकी लिम्ब का अलाइनमेंट है वो आपने अलाइनमेंट प्रॉपर रखना है और उसके जो सैंड बैग्स हैं और पिलो हैं वो आपने प्रॉपरली लगा देना है।
सेकंड पॉइंट क्या है, आपने क्लाइंट को सेंटर ऑफ बेड में रखना है ताकि वो यानी कि ईज़िली थोड़ा हिल डुल सके, ऐसा ना हो कि एक साइड पे ज़्यादा हो फिर वो ज़्यादा हिले तो उस वजह से उसके मसला आ सकते हैं या उसकी अलाइनमेंट ख़राब हो सकती है। नंबर थर्ड पे क्या है, जो उसका वेट है वो उस जो वेट है उस पर वो हैंग फ्री होना चाहिए। जो भी वेट आप लगा रहे हो वो हैंग फ्री होना चाहिए और कहीं पे यानी कि वो वेट कहीं पे भी बेड से टकराया हुआ या फ्लोर पे लगा हुआ नहीं होना चाहिए, वो फ्री होना, हैंग फ्री होना चाहिए ताकि प्रॉपरली उसकी जो बोन है वो अलाइनमेंट में आ सके। Skeletal Traction के इक्विपमेंट्स, इससे पहले हम SkinTraction के इक्विपमेंट्स और उनका प्रोसीजर पढ़ चुके हैं। अब हम Skeletal Traction के इक्विपमेंट्स देखते हैं। उसमें क्या है, पिंस चाहिए होती हैं जो कि डिवाइस होते हैं जो कि फास्टनिंग ऑब्जेक्ट उनमें ऑब्जेक्ट को जोड़ने में। टोंग्स चाहिए, ये टूल्स होते हैं जो कि ग्रिप और लिफ्ट करते हैं ऑब्जेक्ट को without hold, instead of holding them with hands. हाथों में पकड़ने के अलावा ये दूसरे ऑब्जेक्ट को किसी भी चीज़ को पकड़ने के काम आते हैं। स्क्रूज चाहिए आपको, वायर चाहिए, रोप्स एंड पुली। प्रोसीजर, इसका प्रोसीजर क्या है कि इसके भी प्रोसीजर फर्स्ट ऑफ ऑल आपने फिजिशियन का ऑर्डर वगैरह चेक करना है और पेशेंट को प्रोसीजर पूरा आपने बता देना है। उसके बाद क्या जो Traction होता है ये अप्लाई किया जाए डायरेक्टली बोन के ऊपर ताकि उसको, और इसमें ज़्यादा वेट भी लगाया जाता है SkinTraction के मुकाबले में। इसके ऊपर अप्लाई किया जाता है थर्टी एल बीस टू फोर्टीन के जी तक इसके ऊपर वेट लिफ्ट किया जाता है या पुली के ज़रिए वेट लगाया जाता है और यानी कि फोर्स इसके ऊपर यूज़ की जाती है। नंबर तीन, इसमें मेंटेन किया जाता है correct weight alignment of traction. Number four, इसमें आपने देखना है कि जो केयर ऑफ skin आपने देनी है जी, कहीं पे भी आप ओपनिंग कर रहे हो पिन से, टंग से, वायर से, उसकी आपने सराउंडिंग skin भी देखनी है कोई इन्फेक्शन वगैरह तो नहीं हो रहा उससे, या कहीं पे ब्लीडिंग वगैरह तो नहीं हो रही ज़्यादा। आपने मेंटेन करनी है स्टेराइल टेक्निक ताकि कोई इन्फेक्शन ना हो। नंबर सिक्स, आपने इंस्ट्रक्ट करना है जो कि जो भी साइट है वो आपने ओपन करनी है आफ्टर it is healed, जब तक कि वो हील हो जाए। नंबर सेवन, आपने सर्कुलेशन चेक करनी है एवरी आवर। अगर पहले चौबीस घंटों में आपने हर एक घंटे पे चेक करनी है उसकी सर्कुलेशन, और चौबीस घंटे बाद फिर आपने हर चार घंटे बाद उसकी सर्कुलेशन चेक करनी है। Thank you, hope you like it.